इस video में हम कक्षा आठ का प्रश्नावली तेरह पॉइंट एक का प्रश्न नंबर पाँच को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो देखिए डियर students, प्रश्न नंबर पाँच में हमसे क्या कहा गया है, एक बैक्टीरिया या जीवाणु के फोटोग्राफ को पचास हजार गुना आवर्धित करने पर उसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर हो जाती है, जैसा कि संलग्न चित्र में दिखाया गया है। इस बैक्टीरिया की वास्तविक लंबाई क्या है? यदि फोटोग्राफ को केवल बीस हजार गुना आवर्धित किया जाए तो उसकी आवर्धित लंबाई क्या होगी? तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम। हमसे इसी क्वेश्चन में दो क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले हमसे पूछा गया है कि बैक्टीरिया की वास्तविक लंबाई क्या है, और फिर हमसे पूछा गया है कि बीस हजार गुना आवर्धित करने पर उसकी आवर्धित लंबाई क्या होगी। तो चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए इसका सॉल्यूशन करने के लिए हम इस तरह से एक सारणी बना लेंगे और इसमें हम यहाँ पर जीवाणु का आवर्धन लिखेंगे और यहाँ जीवाणु की लंबाई। अब देखिए जीवाणु का आवर्धन का मतलब क्या है कि जीवाणु को जूम करना। जैसा कि हमसे प्रश्न में कहा गया है कि अगर जीवाणु को पचास हजार गुना आवर्धित किया जाता है तो उसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर हो जाती है, यानी कि जीवाणु को अगर पचास हजार गुना जूम करते हैं तो उसकी लंबाई कितनी हो जाती है, पाँच सेंटीमीटर। तो इसीलिए यहाँ पर हम लिखेंगे कि अगर जीवाणु का आवर्धन कितना हो जाता है पचास हजार, तो जीवाणु की लंबाई कितनी हो जाती है, पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, अब सबसे पहले हमसे पहले पार्ट में क्या पूछा गया है कि बैक्टीरिया की वास्तविक लंबाई यानी कि जीवाणु की वास्तविक लंबाई हमसे पूछी गई है। तो ध्यान दीजिए हम जीवाणु की वास्तविक लंबाई कैसे पता कर सकते हैं। इसके लिए अगर हम जीवाणु का आवर्धन एक गुना करेंगे तभी हमें जीवाणु की वास्तविक लंबाई पता चलेगा। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर हमने एक क्यों लिखा है, क्योंकि हमसे जीवाणु की यानी कि बैक्टीरिया की वास्तविक लंबाई पूछी गई है और वास्तविक लंबाई पता करने के लिए हमें जो जीवाणु है उसका आवर्धन एक गुना ही करना पड़ेगा। ठीक है, तो I hope अब आपको समझ में आ गया। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम पार्ट वन करते हैं। तो इसमें हमसे जीवाणु की वास्तविक लंबाई पूछी गई है, तो इसको सबसे पहले हम मान लेंगे। तो लिखेंगे माना जीवाणु की वास्तविक लंबाई, तो इसको हम क्या मान लेंगे, x मान लेंगे, यानी कि यहाँ पर x हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए हम यहाँ पर x का मान कैसे पता करेंगे। इसके लिए सबसे पहले देखिए कि जो हमारा ये अनुपात है ये किस अनुपात में है, क्या ये सीधे अनुपात में है या प्रतिलोम में है। तो देखिए यहाँ पर जो जीवाणु का आवर्धन है ये पचास हजार गुना है, तो इसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर हो जाती है। अब अगर जीवाणु का आवर्धन एक गुना होगा तो इसकी जो लंबाई है वो कितनी हो जाएगी? जाहिर सी बात है कि इससे कम ही होगी, क्योंकि यहाँ पर पचास हज़ार गुना आवर्धन है तो पाँच सेंटीमीटर लंबाई है। अगर आवर्धन कम हो गया, पचास हज़ार से एक हो गया, तो लंबाई भी कम हो जाएगी, यानी कि ये घट रहा है तो ये वाला भी घट रहा है, ठीक है। तो इसीलिए ये हमारा किस अनुपात में है? सीधे अनुपात में। अब हमें ये पता चल गया कि ये सीधे अनुपात में है, तो इसीलिए अब इसमें हमारा क्या होता है कि जो इन दोनों का अनुपात होता है, यानी कि x और y का, ये x और ये y होता है, तो इसका अनुपात पूरे में क्या होता है? बराबर होता है। इसीलिए हम लिख सकते हैं कि जो हमारा इसमें पचास हजार बटे में पाँच इसका अनुपात है, ये किसके बराबर होगा? इस वाले के, यानी एक बटे एक्स के, ठीक है। अब देखिए यहाँ से x का मान पता करने के लिए क्या करेंगे कि यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हमारा पचास हजार एज इट इज आ जाएगा, x इधर जाके गुणा में हो जाएगा क्योंकि इधर भाग में है, और इसी तरह से पाँच इधर जाके गुणा हो जाएगा, तो पाँच का एक से गुणा करेंगे तो पाँच ही आएगा। अब x का मान निकालने के लिए ये पाँच एज इट इज, ये पचास हजार इधर जाके क्या हो जाएगा? भाग में। अब यहाँ से पाँच एकम पाँच और ये पाँच के पहाड़े से दस हजार बार में कट जाएगा, तो x का मान क्या आ गया? एक बटे में दस हजार। अब देखिए इसको हम स्टैंडर्ड रूप में लिख लेंगे, तो क्या करेंगे कि x बराबर ये हो जाएगा एक बटे में, यहाँ देखिए ये हमारा दस हजार है तो इसमें कितने जीरो है? चार, तो इसको हम दस की घात चार लिख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि x बराबर में ये एक, इस दस की घात चार को ऊपर ले जाएंगे तो गुणा में हो जाएगा और इसकी जो घात है ये माइनस में हो जाता है। अब यहाँ से अगर आप इन दोनों का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा दस की घात माइनस चार, या फिर आप यहीं पे भी छोड़ सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो ये हमारा x का मान आ गया दस की घात माइनस चार, और यहाँ पर ये हमें क्योंकि सेंटीमीटर में लंबाई दी गई है इसीलिए ये भी सेंटीमीटर में ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सॉल्यूशन पार्ट फर्स्ट का। अब इसके बाद हम पार्ट सेकंड को करते हैं, तो इसको हम यहाँ पर कर लेते हैं, यहाँ पर हम लिख लेते हैं पार्ट टू। तो इसमें हमसे क्या पूछा गया है कि यदि फोटोग्राफ को केवल बीस हजार गुना आवर्धित किया जाए तो उसकी आवर्धित लंबाई क्या होगी। यानी कि इस बार क्या है कि जो जीवाणु है उसका आवर्धन कितना हो रहा है, बीस हजार गुना, ठीक है। तो हमसे जीवाणु की आवर्धित लंबाई पूछी गई है, यानी कि जीवाणु की लंबाई हमें बतानी है, यहाँ पर क्या आएगा। तो इसको हम मान लेंगे यहाँ पर y। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, हमने क्या माना है कि जीवाणु की आवर्धित लंबाई y माना है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, माना जीवाणु की आवर्धित लंबाई।
तो ये हमने क्या माना है, y, ठीक है। अब देखिए इसमें भी हमारा क्या होगा कि जो ये अनुपात है ये किसके बराबर होगा, इसके, यानी कि इसमें हमारा ये पचास हजार बटे पाँच किसके बराबर हो जाएगा, इस वाले अनुपात के, यानी कि बीस हजार बटे वाई के। तो इसमें हमें y का मान निकालना है, तो इसमें भी क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए ये पचास हजार तो एज इट इज रहेगा, ये y इधर जाके गुणा में हो जाएगा, ये बीस हजार को एज इट इज लिखेंगे, ये पाँच इधर जाके गुणा में हो जाएगा। तो y का मान निकालेंगे तो ये तो एज इट इज लिखा जाएगा, ठीक है, बटे में आ जाएगा ये पचास हजार क्योंकि इधर गुणा में है, तो ये हमने लिखा। अब देखिए यहाँ पर भी चार जीरो है ऊपर और नीचे भी चार जीरो है, तो ये दोनों कट जाएंगे और ये पाँच से पाँच भी कट जाएगा, तो क्या बच रहा है, y बराबर दो बच रहा है, यानी कि y का मान दो आ गया। और ये क्या है, हमारा जीवाणु की आवर्धित लंबाई है, ठीक है। यानी कि जीवाणु को अगर बीस हजार गुना जूम करते हैं, यानी कि आवर्धित करते हैं, तो जीवाणु की लंबाई कितनी हो जाती है, दो सेंटीमीटर। यहाँ पर लिख देंगे सेंटीमीटर, क्योंकि ये पाँच हमें सेंटीमीटर में ही दिया है। तो एक हमारा ये सॉल्यूशन है और एक ये सॉल्यूशन है, यानी कि यही दोनों हमारे आंसर है। तो इस तरह से प्रश्न नंबर पाँच का सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।